joshimath में दरार, कौन गुनहगार? इसरो की सैटेलाइट इमेज, धंस सकता है पूरा joshimath. Satellite image से खुलासा, तेजी से धंस रहा है joshimath. इसरो की रिपोर्ट, खतरे का अलर्ट।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Punjab Kesari की खास पेशकश। मैं हूं आपके साथ रिद्धि गौतम। धंसता joshimath, सर्द रात, दर्द हजार, सिसकते लोग। इसी बीच इसरो की सैटेलाइट इमेज ने चौंकाने वाले खुलासे किए हैं। सैटेलाइट इमेज ने खुलासा किया है कि joshimath तेजी से धंस रहा है। इसरो ने सैटेलाइट तस्वीरें जारी कर बताया कि 12 दिन में joshimath 5.4 सेंटीमीटर धंस गया है। इसरो की जारी रिपोर्ट से हड़कंप मच गया, जिसके बाद अब सवाल यही कि क्या joshimath में बड़ी त्रासदी आने वाली है? यहाँ की जमीन हर दिन खंड खंड हो रही है। इस दरार का जिम्मेदार कौन है? आखिरकार वजह क्या है कि दिन पर दिन उत्तराखंड खंड खंड हो रहा है? joshimath ऐसी जगह है जिसको आदि शंकराचार्य ने बसाया था और आज वही पवित्र धरती टुकड़ों में विभाजित हो रही है। इसका अस्तित्व मिटने की कगार पर पहुंच चुका है। फिर से वही सवाल कि आखिरकार इसका जिम्मेदार कौन है? सरकार, वहां की जनता या फिर कुदरत का कहर? ये रिपोर्ट देखिए।
इसरो ने अपने सैटेलाइट से joshimath की आपदा का जायजा लिया, जिसके बाद परिणाम इतना डरावना आया कि आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दरअसल स्थिति भी कुछ ऐसी ही है। सैटेलाइट ने जो स्थिति दिखाई है उसके अनुसार पूरा joshimath शहर धंस जाएगा। इसरो के हैदराबाद स्थित नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर ने ये रिपोर्ट जारी की है और शायद इसी के आधार पर राज्य सरकार लोगों को डेंजर जोन से बाहर निकाल रही है। रिपोर्ट में कहा गया है कि पिछले कुछ दिनों से joshimath में जमीन धंसने और दरारों की जानकारी मिल रही है। 700 से ज्यादा घरों में दरारें आई हैं। सड़कों, अस्पतालों, होटल्स भी दरक रहे हैं। इसरो ने Sentinel-1 SAR imagery को प्रोसेस किया और इसे DIN SAR तकनीक कहते हैं। इससे पता चलता है कि joshimath का कौन सा और कितना बड़ा इलाका धंस सकता है, जल्दी या आने वाले भविष्य में।
आज पूरा joshimath रो रहा है क्योंकि उनके आंखों के सामने ही उनका आशियाना उजड़ रहा है। न मंदिर बचा है न ही घर। पहाड़ की जमीन जैसे जैसे खिसक रही है वैसे वैसे यहाँ के बाशिंदों की हिम्मत जवाब दे रही है।
पुरखों ने कुदरत के इस कोख में आशियाना बसाया था, खुशहाल भविष्य के सपने संजोए थे, लेकिन joshimath में आज ऐसी त्रासदी आई कि कुछ भी सुरक्षित नहीं है। न घर, न मंदिर, न सड़क, कुछ भी नहीं। जैसे जैसे समय बीत रहा है, संकट भी बढ़ता ही जा रहा है। संकट पर राज्य से लेकर केंद्र सरकार भी अलर्ट मोड पर है।
इसरो ने कार्टोसैट 2S satellite से 7 से 10 जनवरी 2023 तक joshimath की तस्वीरें ली, जिसके बाद ऊपर बताई गई तकनीक से प्रोसेस किया। तब जाकर पता चला कौन सा इलाका धंस सकता है या धंसने की कगार पर है। इसरो ने बताया कि अप्रैल से नवंबर 2022 तक जमीन धंसने का मामला धीमा था। इन 7 महीनों में joshimath -8.9 सेंटीमीटर धंसा है, लेकिन 27 दिसंबर 2022 से लेकर 8 जनवरी 2023 तक 12 दिनों में जमीन धंसने की तीव्रता -5.4 सेंटीमीटर हो गई, यानी ये काफी तेज गति से बढ़ रहा है। joshimath का मध्य हिस्सा यानी सेंट्रल इलाका सबसे ज्यादा धंसाव से प्रभावित है। इस धंसाव का ऊपरी हिस्सा joshimath औली रोड पर मौजूद है। वैज्ञानिक भाषा में इसे धंसाव का क्राउन कहा जाता है, यानी औली रोड भी धंसने वाला है। बाकी joshimath का निचला हिस्सा यानी बेस, जो कि अलकनंदा नदी के ठीक ऊपर है, वो भी धंसेगा। हालांकि इसरो की प्राइमरी रिपोर्ट है, फिलहाल INSAR report की स्टडी अभी जारी है। लैंडस्लाइड काइनेमेटिक्स की स्टडी की जा रही है। joshimath उत्तराखंड के चमोली जिले का कस्बा है। 6150 फीट की ऊंचाई पर बसा हुआ और ज्योतिमठ के नाम से भी जाना जाता है। joshimath कस्बा 2023 में आई आपदा से प्रभावित हुआ था। joshimath भूकंप से ज्यादा भूस्खलन के प्रति संवेदनशील है, क्योंकि ये प्राचीन भूस्खलन से आई मिट्टी पर बसा कस्बा है। असल में joshimath की ऊंचाई यानी कि 6150 फीट की ऊंचाई पर यह कोई पहाड़ नहीं है, वो एक भूस्खलन का मलबा है जिस पर कस्बा बसा हुआ है।
आज पूरा joshimath चीख चीख कर यही पुकार रहा है कि देख तेरे संसार की हालत क्या हो रही है भगवान, अब तो बस कर दो। हर तरफ गम के आंसू हैं। पूरे देश की नजर देवभूमि joshimath पर टिकी है। आज हर कोई भगवान से यही प्रार्थना कर रहा होगा कि हे भगवान, बहुत हो गया, किसी न किसी तरह से joshimath को बचा लो। तमाम वाक्य के बाद सवाल ये भी उठ रहे हैं कि क्या पहाड़ पर बेतरतीब निर्माण ही joshimath आपदा का कारण है? दरकती दीवारें, फटती सड़कें, टूटते मंदिर, उजड़ते आशियाना, लोगों का टूटता हौसला, ये सब joshimath की कहानी है और लोगों को डरा रही है। एक तरफ आंसुओं का सैलाब तो दूसरी तरफ कई सारे सवाल, और सबसे बड़ा और आखिरी सवाल यही कि सिसकते रोते विलखते joshimath का जिम्मेदार कौन है? फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए Punjab Kesari. नमस्कार।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।